दोस्तों, आप देख रहा है Voltage के 1.5 वाइटम 3 Star Inverter Speed Air Conditioner का यह box और आज के इस वीडियो में आपको इस Air Conditioner के unboxing बताऊँगा, जिसमें आपको यह बताऊँगा कि इस Air Conditioner में आपको कहा-का features ने chronologies लेखिनें को मिलेगी, साथ ही आपको मिलेगी, साथ ही आपको मिलेगी, जिसके वाज़े से दुस्तों आपको मदद मिलेगी अपने लिए एक बस्ट बाइंग डिसेंद लेने में तुस्तों अभी हमारा इंडोर इनिट जो आए वो अन्बॉक्स हो चुका है और अभी लेख रहे हैं कि आप इसमें जो एसेसरीज मिली है साथ में हमें एक रिमूट कंट्रोल मिला है जिसके तुरू आप एर कंडिशनर को ऑपरेट कर सकते हैं दोस्तों अभी हमारा ओडोर इंडोर जो है वो अन्बॉक्स हो चुका है जिसके अधर हमें यहाँ पर एक इलेक्टिटी के लिए केबल मिली है साथ में दोस्तों यह कॉपर पाइप्स हैं जो कि 10 फीट के आसपास हमें मिला है ब्रैंड की उर से 10 फीटी आपको पापर पाइप जो है वो फ्री मिलता है उसके अलावा अगर आपको एक्स्टा कॉपर पाइप भी ज़रूत होती है दोस्तों अब हम इस एर कंडिशनर के आपको फीशेशन टेक्मोजिस के बारे मताता है नॉर्मली आपको इस एर कंडिशनर के अंदर जो 100% कुलिंग के आफिसर्टी मिलती है वो 500 वाट की मिलती है और एक्ट्वल टन के साफ से हम कलकूलिट कर रहे है तो यह एसी आपको 1.45 टन का मिल जाता है नहीं दोस्तों इंडूर इनिट आपको इस मॉनल के अंदर 11.1 की जीगा मिलेगा जो आपको 20.7 की जीगा मिलेगा यानि तरीक पर 26 किलो के असपर इसका वेट आपको देखने को मिलेगा और इस एसी को दोस्तों आप अप टू 180 स्केरफेट तक के एक कॉपर एन सिल्डूम में यूज़ कर सकता है वही energy consumption की बात करूं तो इस AC का जो annually energy consumption है भी इस टारेटिंग परामेटर के साब से वो सालना 1023 सिल्ट है और दोस्तों इस मॉनल के अंदर जो maximum noise level आपको मिलता है वो 46 decibel का मिलता है और वही minimum noise level आपको 28 decibel का मिलता है अच्छी बात है कि दोस्तों जब कभी आप inverter air conditioner वो रन करता है तो initial time पर AC जो है वो शुरुआ आपना noise जादा करता है जिसे temperature अची होता जाता है वैसे वैसे noise level भी काफिया कम होता जाता है दोस्तों noise level जो मैंने आपको बताया था वो आपको company की तरफ से क्या specification दिया है उसके साफ से बताया था exactly इसी कितना noise करता है वो मैं practically आपको आगे बताऊंगा अब यह हम इंडोर unit की cooling coils और condenser coils की बात कर लेता है तो दोस्तों जो इंडोर unit की cooling coils मिलती है वो आपको golden कलर की मिलती है और 100% copper की बरी हुई है सेम आपको outdoor unit की वीजोवी भी बिलती है वो भी आपको 100% copper की मिलती है जो कि best part है इस AC का एर filtration के अगरे में बात करूँ तो anti-microbial filtering AC में देखने को मलता है जिसे के हम dust filter भी कहता है और यह जो filter है दोस्तों हवा से dust particles को cleaning करता है और AC से आपको pressure provide कराता है मैं बात करें दोस्तों convertible cooling modes की तो यह AC 5-in-1 convertible cooling modes के साथ आता है जिसमें आप AC को कम capacity में run कर सकता है यानि कि actual turn जो भी मिलता है आपको 1.5 उससे कम tonage पर लिए आप AC को चला सकता है और अगर आपको ज्यादा को link की requirement है तो इस AC को आप 1.6 capacity में भी चला सकता है दोस्तों यह air conditioner जो है वो in-will stabilizer free operation के फीचर के साथ आता है जिसके voltage range आपको 110 वाल्ट से लेकर 285 watts तक देखने को बढ़ेग तो मैं तो आपको यह रिकमेंट करबाएं कि Galaxy Stablezer EC6 साथा अगर आप लगा लेता है तो आपका AC हमेशा power station से तुरक्षित रहेगा वैसे कंप्रिया आपको फीचर दे रही है जो कि कापी अच्छी बात है नहीं दोस्तों इस AC के अंदर आपको जो indoor heat से air delivery विजती है वो 4-way air sync के करत देखने को बज़ती है यानि कि left and right and up and down चारो दिशाओं में air conditioner का जो indoor mute है वो air through करता है जिससे कि आपका जो रूम है वो जल्दी से ठेंडा हो जाता है indoor heat के cooling calls को clean करने के लिए इस model के अंदर आपको ice wash का feature मिलेगा जिसमें AC एक program रण करता है और वो automatically जो coils वगर आपको मजदी है उनको clean करता है जो कि best part है आप regular ने जब कभी air conditioner पर लगातार use करते रहता है तो दोस्तों AC के जो filter है उसके उपर दूल जामा हो जाती है तो आपक watch feel जो feature इस model में आपको दिया गया है क्योंकि काफी अच्छी बात करें दोस्तों इस model के अंदर आपको inverter rotary compressor मिलता है जिसका voltage यह claim करता है कि 52 degree temperature में भी इस compressor से आपको बहुत अच्छी uniform cooling मिलेगी दोस्तों इंडिया में 52 degree temperature वैसे बहुत सारे इलाकों में रहता ही नहीं है हम क हुआ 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 है दोस्तों वोल्टास के शेयर कंडिशनर पर आपको एक साल की और पुड़क पर वारेंटी मिलती है और तस साल की compressor पर ऑफलाइन मार्केट से जब भी आप इस साल की PC को पर भी वारेंटी आफर होगी तो हम कह सकते हैं कि सेसी के उपर आपको पास साल की PC को पर भी वारेंट पर आपको इसी कि करनड़ पाइस है तो पीश्यार 990 रुपए तो सब्सक्राइब करता है कि 48 डेसिबल माक्जिमम यह इसी जो है वह नाइस करता है तो भी हम प्रैक्टिकली शेक करेंगी कि आपको इस वार्व में कितना देखने को मिल रहा है जैसर कि दोस्तों आपने चैक किया कि कम्पनी चाहे जो भी क्लेम करें को कि मार्केट में बहुत सारे कंडिशनल ब्रांड साते हैं और वो अपने नौइस लेवल को जाधे सुपीर बताने की कोशिश करता है जैसिके मार्केट में जो भी ब्रैंडड़ कार उगरा होती है इ एक्चुल आपको कुछ और ही देखने को मलता है, तो अभी इस AC के इंडोर नेट से जो हम है, maximum noise level देखने को मल रहा है, वो 55 या फिर 56 decibel के आसपस देखने को मलता है, लेकिन ये noise level दोस्तों इतना ज्यादा भी नहीं होता है, कि इससे आपकी नीन दिस्टा हो जाए, तो इस point को आप अपने लिए ignore भी कर सकते हैं, दोस्तों अभी हमने इस AC के temperature को चेक किया है, और ये AC जो है, वो 10 निट हो चुका है, चलते चलते और अभी आप स्क्रीन पर चेक कर पा रहा है, कि 28 degree temperature हमने set किया है, तो रूम के temperature भी आप देख सकते हैं, कि 28.6 के आसवाज जो हैं, वो एची हो चुका है, तो दोस्तों cooling के साब सागर मैं देखूं, तो ये AC बहुत ही अच्छी cooling आपको provide करेगा, तो cooling के मामने में बिल्कुल आपको tension लेने की ज़रवत बिल्कुल भी नहीं है, अब बात करते हैं दोस्तों इस air conditioner के pros and cons के बारे में, तो कौन एने की कमी केवल आपको इस model में ये देखने को मिलेगी, कि जो भी आपको outdoor rate मिलता है, वो फ्रॉबा साइज न फूटा मिलता है, वहीं दोस्तों खरीदने के अगर में बज़ा की बताऊं, तो काफी सारी बज़ा है, सबसे बेले में जेते हैं दोस्तों कम बजट में आपको ये air conditioner मिल जाता है, बोल्टास का product है, जाने की TATA बनाता है, तो आप समझ सकते हैं कि कितना reliable product है, कुलिंग के मामने में काफी vision एंटर दोस्तों आपको power भी अच्छा खासा save करके provide करता है, क्योंकि ये 3 star AC है, inverter AC है, तो सिर्फी सी बाते दोस्तों variable speed में काम करेगा, तो इससे आपकी अच्छी कसी power saving भी होगी, साथ दोस्तों आपको इसमाँ ice wash का feature मिल जाता है, दोस्तों world hours में जितने भी ये traditional models हाता है, inverter AC category में, उन सभी के best buying link में न दी है, आपको discussion box में, आप उसे जरूँ चेक करें, दोस्तों हम ground level पर जाकर महनत करते हैं, research करते हैं, जैसे कि अभी आपनी studio में भी देखा होगा, और फिर अब आपकी निए video पर रिपर करते हैं, ताकि आपको मदद हो अपने ने कोई भी best product को choose करने में, इसे पर दोस्तों अगर आप कोई भी product online purchase करना चाहते हैं, तो मैं आपको recommend करूँआ कि आप हमारे द्वारा दी गई, discount affiliate link से ही purchase करें, आपको वहाँ पर bank की credit card और debit card के उपर cashback offers देखने को विल दाएंगे, और अगर आप हमारी affiliate link से अगर परतिस करते हैं, तो दोस्तों आपके product की price होए रहेगी, लेकिन आप indirectly हमारे चनल की काफी दाधा financially help करतेंगे, अगर आप हमें support करना चाहते हैं, तो हमारा दवराय देगई affiliate link से ही परतिस करें, तो दोस्तों ही रहा complete unboxing review वीडियो जहाँ पर हमने इस एक करणिशना के features and challenges के बारे में आपको बताया है, साथे दोस्तों आपको यह भी बताया है कि आपको देखनी को मिलेंगे और कुछ चीज़ें हमने आपको practical दरके भी बताया है, उम्मित करता हूँ दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, तो अगर आपको हमारा यह वीडियो ज़रा सब प्रसंदाया हो, तो प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा सब लाइक किजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स तूबर के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मतुलेगा, और अगर आपके को सवाल है, तो प्लीज कमेंट किजिए, मैं आपके सवालों पर अप्लाए आपको जरूर वरूँगा, तो अच्छी वीडियो में इतना ही बहुत जल देखने ही वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद बंदै मातराम,